नमस्कार दोस्तों, अभी हम इस वीडियो में आप लोगों को फिजिक्स का एक पाँच नंबर ये क्वेश्चन बताने वाले हैं, जो इस बार के आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में ये क्वेश्चन पाँच नंबर का फिक्स है, वो भी प्रथम पाली में पूछेगा। तो प्रथम पाली वाले विद्यार्थी इसको अच्छे से आप लोग याद जरूर कर लेना। लेकिन दोस्तों क्या है ना, ये क्वेश्चन जब पूछता है ना तो काफ़ी लड़के गलतियाँ करने लगते हैं कि हम इस क्वेश्चन में क्या लिखें, क्या हम पूरा का आंसर दें या फिर आधा का आंसर दें, क्योंकि क्वेश्चन ऐसा ही पूछता है। क्वेश्चन पूछता है कि प्रकाश का परावर्तन या अपवर्तन क्या है, इसके नियमों का व्याख्या करें। तो देखो यहाँ पर दो वो है ना, यहाँ पर जब या दे दिया ना तो या का मतलब समझिए कि या तो आप प्रकाश का परावर्तन का परिभाषा लिखिए और उसका फिगर बनाइए और उसका नियम लिखिए, नहीं तो आप प्रकाश का अपवर्तन का परिभाषा लिखिए और उसका फिगर बनाइए और उसका नियम लिखिए। तो लड़के इसका भी परिभाषा देने लगते हैं, इसका भी परिभाषा देने लगते हैं, दोनों का फिगर बनाने लगते हैं, दोनों का नियम लिखने लगते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है और ज़्यादा पेजेस में लग जाता है लिखने का, ठीक है ना। तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप प्रकाश का परावर्तन बना रहे हैं ना तो इसी के बारे में पूरा वर्णन करिए, इसी का नियम लिखिए, इसी का फिगर बनाइए, इसी का परिभाषा लिखिए, सब कुछ इसी करना है। तो मैं आपको दोनों बताऊंगा, इन दोनों में से किसी एक को लिखना। अब देखना क्या कौन मतलब कि सबसे ईजी है, ये ईजी है या फिर ये ईजी है, दोनों में से जो ईजी होगा उसको आराम से आप बनाना है। तो देखो यहाँ पर मैंने लिखा पहले प्रकाश का परावर्तन। देखो प्रकाश का जो परावर्तन है वो बहुत ईजी है। सपोज डेट इसका जो परिभाषा होता है ना वो काफ़ी ईजी होता है, आप आसानी से याद कर लेंगे। प्रकाश का परावर्तन का परिभाषा होता है कि प्रकाश के किरणों का पहले माध्यम में लौटने की क्रिया को ही हम लोग क्या कहते हैं, तो प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। प्रकाश के किरणों का पहले माध्यम में लौटने की क्रिया को ही हम लोग क्या कहते हैं, तो प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। और यहाँ पर दोस्तों प्रकाश के परावर्तन का फिगर है, जैसे कि यहाँ पर एम एन मैंने एक सतह ले लिया, यानी कि एक प्लेन मिरर ले लिया, एक हमारा समतल दर्पण हो गया, एक हमारा सतह हो गया, ठीक है ना। तो ये हमारा सतह हो गया। अब दोस्तों क्या है ना, यहाँ से हमने एक एक लंब ले लिया, पी क्यू का मैंने लंब मान लिया, एक मैंने लंब खींच लिया। लंब दोस्तों कोई भी आ, मतलब किरण नहीं होती है ये, बल्कि आपतित किरण परावर्तित किरण के दो भागों में बांटने के लिए बीच में हम लोग लंब लेते हैं, ठीक है ना। तो ये मैंने लंब ले लिया। अब यहाँ से जो किरण हमारा आ रही है ना, ए से जो किरण आ रही है जो क्यू पर मिल रही है ना, ये हमारा परिवर्तित किरण हुआ। फिर यहाँ से दोस्तों जो रिफ्लेक्ट हो जा रही है ना, अपवर्तित हो जा रही है, वो हमारा क्या है, ये हमारा बी जो है ना, बी और क्यू, ये हमारा आप, आप अपवर्तित किरण हो गया, ठीक है ना। और बीच में जो हम लोग लंब डाले हैं वो क्या हो गया, तो हमारा अभिलंब हो गया। अब दो जो देखो दो भागों में बांट लिए ना, तो पहला भाग आपका आई होगा, दूसरा भाग आर होगा, यानी कि आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होगा, तो आपतन कोण परावर्तन कोण हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका फिगर हो गया। अगर आप बोर्ड परीक्षा में ये परिभाषा उसके जस्ट नीचे बस इतना फिगर बना देते हैं तो अढ़ाई नंबर आपका यहीं से मिल जाता है, अढ़ाई नंबर यहीं से मिल जाता है। देखो ये आपका प्रकाश का परावर्तन का परिभाषा हो गया।
और नीचे वाला आपका क्या हो गया, तो प्रकाश का अपवर्तन का परिभाषा हो गया। अगर आप ये लिख दिए हैं ऊपर प्रकाश का परावर्तन और उसका फिगर, तो आपको ये नीचे वाला ये बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। ये नीचे वाला आपको ये बनाने की जरूरत नहीं है, आपने ऊपर वाला प्रकाश का परावर्तन और उसका आपने फिगर बना दिया, ठीक है ना। लेकिन मैं फिर भी बताना चाहता हूँ कि अगर आपको वो डिफिकल्ट लगे, वो भारी लगे, तो आप इस वाले को बनाओ, ठीक है ना। आप इस वाले को बनाओ, इस वाले को बना सकते हो, तो इस वाले को बनाना है तो ऊपर वाला मत बनाना, ठीक है ना। तो प्रकाश का अपवर्तन भी देख लीजिए, देख लीजिए ये ईजी है कि नहीं है। देखो प्रकाश का अपवर्तन, देखिए प्रकाश का अपवर्तन का परिभाषा क्या होता है, जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उनके दिशा में परिवर्तन होता है और इसी परिवर्तन को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ये भी इजी है, बट थोड़ा सा आपको ज़्यादा लिखना पड़ेगा। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उनके, उनके दिशा में परिवर्तन होता है और इसी परिवर्तन को क्या कहते हैं, तो हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं, ठीक है ना। अब इसका फिगर देख लीजिए, इसका फिगर देख लीजिए, यहाँ पर देख लीजिए, मैंने यहाँ पर एक्स और वाई लिया, ठीक है ना, एक्स और वाई अक्ष ले लिया। अब यहाँ से मैंने क्या किया, एम एन लिया, एम एन लिया। अब देखो ये आपका फर्स्ट मीडियम है और ये आपका सेकंड मीडियम है। इसको आप विरल माध्यम कह सकते हो, इसको लिख देना विरल माध्यम। क्या लिख देना, विरल माध्यम लिख देना। ये आपका विरल माध्यम हो जाएगा और इसका सघन माध्यम हो जाएगा, ठीक है ना, सघन, ये आपका सघन माध्यम हो गया, मैंने लिखना भूल गया था, ठीक है ना। अब देखिए, तो जब आपका किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो उसके दिशा में परिवर्तन होता है और इसी परिवर्तन को हम लोग क्या कहते हैं, तो प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। यह हमारा आपतित किरण हो जाएगा और ये हमारा क्या हो जाएगा, अपवर्तित किरण हो जाएगा और ये हमारा अभिलंब हो, हो जाएगा। तो ये भी फिगर बना सकते हो, लेकिन आपको मैं बता दूं, आपको तो लग रहा होगा कि सर जी ये वाला इजी नहीं है, हम ये वाला आसानी से बनाएंगे, ये वाला बहुत ईजी है। तो आप यही वाला बनाइए ना, आप यही वाला बनाइए, ये वाला बहुत ईजी है, ठीक है ना। तो ये बनाना और ये वाला नीचे वाला छोड़ देना, और जिसको ये बनाना होगा तो ऊपर वाला छोड़ देना। अब चलिए इसके नियम में हम लोग चलते हैं। अब देखिए बाबू, अगर आपने प्रकाश का परिभाषा और उसका फिगर बनाए होंगे ना, तो आप प्रकाश के परिवर्तन के नियम ही लिखिएगा। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, प्रकाश के परिवर्तन दिख रहा हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं लिखाऊंगा कि प्रकाश के परिवर्तन के दो नियम होते हैं, प्रकाश के परिवर्तन के दो नियम होते हैं। तो दो नियम कौन कौन के होते हैं, आप दोनों नियम को यहाँ पर पहले ध्यान से लिखिए। तो पहला हमारा नियम क्या होता है, ध्यान से देखिए। प्रकाश का पहला नियम कहता है आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब एक ही तल में होते हैं। ध्यान से समझना, आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया लंब एक ही तल में होते हैं। ये हमारा क्या हो गया, प्रकाश के परिवर्तन का पहला नियम हो गया। और प्रकाश के परिवर्तन का दूसरा नियम कहता है आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होते हैं। ये आपके ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आते हैं कि प्रकाश के परिवर्तन से कौन सही है, तो आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है, अर्थात कोण आई जो होता है ना वो कोण आर के बराबर होता है। अभी फिगर में मैंने बताया ना, कोण आई जो होता है ना वो कोण आर के बराबर होता है, इक्वल टू होता है, ठीक है ना। तो ये हमारा हो गया। देखो कितना ईजी है, कितना छोटा है, और आप एक ही पेज में अच्छे से लिख दोगे, बढ़िया से राइटिंग से आप एक ही पेज में लिख दोगे। अगर आपको दूसरा लिखना है, प्रकाश के अपवर्तन के नियम को लिखना है और उसके उसके बारे में व्याख्या करना है तो उसका भी नियम देख लीजिए। इसका नियम थोड़ा सा आपको लंबा पड़ेगा, ठीक है ना। देख सकते हैं प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम होते हैं। पहला नियम आपका है आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया लंब एक ही तल में होते हैं। ये आपका प्रकाश के अपवर्तन का पहला नियम हो गया। और दूसरा नियम देख लीजिए, दूसरा नियम है, दूसरा आपका नियम है प्रकाश के किसी विशेष, विशेष रंग के लिए, विशेष प्रकाश के किसी विशेष रंग के लिए आपतन कोण की जया, आपतन कोण की जया साइन आर, साइन आई है ना, आपतन कोण की जया साइन आई तथा अपवर्तन कोण की जया, जया साइन आर का अनुपात किन्हीं दो माध्यमों के लिए एक क्या होता है, नियतांक होता है। किन्हीं दो माध्यमों के लिए क्या होता है, नियतांक होता है। अर्थात आ, हमारा जो आ, ये म्यू होता है ना, इसको म्यू पढ़ेंगे, जो भी की तरह मैंने लिखा ना उसको म्यू पढ़िएगा, ठीक है ना, म्यू पढ़िएगा। अर्थात म्यू बराबर साइन आई बटे साइन आर, जहां म्यू एक नियतांक है, जहां म्यू क्या है तो एक नियतांक है। तो आप ही लोग बताइए, आपके लिए अपवर्तन का नियम आसान है या फिर परिवर्तन का नियम आसान है? आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, इस वीडियो के कमेंट में आप लोग जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको कौन वाला सबसे ईजी लगा और कौन वाला आप लिखना पसंद करेंगे। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, लगे हाथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अभी हम आपको और गेस्ट क्वेश्चन बताऊंगा जो हंड्रेड परसेंट पूछेगा, ठीक है।